नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel crazy study point पर। तो देखिए, हम Computer के प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे हुए questions को डिस्कस कर रहे थे। तो आज हम इनपुट और आउटपुट devices से रिलेटेड जो भी रिसेंट एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे हुए हैं उन सभी questions को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है कि कीबोर्ड किस तरह का यंत्र है। तो यहाँ पर देखिए, जो कीबोर्ड है वो इनपुट डिवाइस होती है। तो देखिए, Computer को पहले हम इनपुट देते हैं, उसके बाद में सीपीयू के द्वारा उस पर प्रोसेसिंग होती है और प्रोसेसिंग होने के बाद में जो डेटा होता है वो आउटपुट के रूप में हमें प्राप्त होता है। तो जिन डिवाइसेस के माध्यम से हम इनपुट देते हैं वो इनपुट devices होती हैं और जो डाटा हमें प्राप्त होता है जिन डिवाइसेस के माध्यम से उन्हें हम आउटपुट devices कहते हैं। तो कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, माइक्रोफोन, ये जो सभी हैं वो इनपुट devices की कैटेगरी में आते हैं। तो जो कीबोर्ड है वो किस तरह का यंत्र होता है, ये इनपुट डिवाइस होती है। और इसके अलावा जैसे मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर, ये जो सभी डिवाइसेस हैं वो आउटपुट devices की कैटेगरी में आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, कीबोर्ड की कौन सी कुंजी लाइन के प्रारंभ में ले जाती है। तो देखिए, जो कर्सर होता है, जैसे मान लो हमारा कर्सर लाइन के बीच में कहीं पर हो और यदि हम चाहते हैं कि कर्सर को लाइन के स्टार्टिंग में लेके जाएं तो उसके लिए हमें होम की को प्रेस करना होता है। होम की जो है वो कर्सर को लाइन के स्टार्टिंग में ले जाती है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यदि हमें कर्सर को लाइन के एंड में लेके जाना हो तो उसके लिए हम एंड की का यूज करते हैं। तो हम एंड की को प्रेस करके कर्सर को लाइन के एंड में लेकर जा सकते हैं। और यदि हमें पेज के स्टार्टिंग में कर्सर को लेके जाना हो तो फिर हम होम की के साथ में कंट्रोल की को प्रेस करते हैं। तो फिर हम कंट्रोल प्लस होम की को प्रेस करेंगे तो जो कर्सर है वो हमारे पेज के स्टार्टिंग में जाएगा। और ऐसे ही एंड में लेके जाना होगा तो फिर हम कंट्रोल प्लस एंड प्रेस की को यूज़ करेंगे ताकि जो कर्सर है वो लाइन, सॉरी पेज के अंत में चला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्क्रॉल लॉक की क्या है। तो यहाँ पर देखिए एफ है, फंक्शन की है ये। तो जो स्क्रॉल लॉक की है वो टॉगल की होती है। अब टॉगल की क्या होती है, तो देखिए यदि एक की को प्रेस करें तो वो ऑन हो जाए और उसी की को प्रेस करें तो फिर वो ऑफ हो जाए। जैसे कि कैप्स लॉक है, तो यदि हम कैप्स लॉक को ऑन कर दें तो जो लेटर्स हैं वो कैपिटल लेटर में टाइप होते हैं और उसी को यदि हम वापस प्रेस कर दें तो वो ऑफ हो जाता है, यानी कि फिर से स्मॉल लेटर में टाइप होना शुरू हो जाते हैं। तो एक ही जो की है वो दो केस को रिप्रेजेंट करे तो वो टॉगल कीज होती हैं। तो कौन कौन सी होती हैं, जैसे कैप्स लॉक की है, नम लॉक की है, स्क्रॉल लॉक की है, पॉज की है। तो ये जो सभी कीज हैं वो टॉगल कीज की कैटेगरी में आती हैं। तो जो स्क्रॉल लॉक की है वो टॉगल की का एग्जाम्पल है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर जगत में क्वेरिटी किसका प्रकार है? तो देखिए जो कीबोर्ड होते हैं उनके ऊपर जो अल्फ़ाबेटिकल करेक्टर छपे होते हैं तो उसकी स्टार्टिंग इन्हीं से होती है, Q W E R T Y. तो जो क्वेटी है वो कीबोर्ड से रिलेटेड है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कंट्रोल एवं शिफ्ट की किस प्रकार की कुंजियाँ हैं? तो देखिए कंट्रोल और जो शिफ्ट कीज हैं इनको मॉडिफायर या फिर कॉम्बिनेशन कीज के नाम से जाना जाता है। इन कीज़ का जो यूज है वो किन्हीं अन्य कीज़ के साथ में इनका प्रयोग किया जाता है। जैसे मान लो हमें किसी पूरे डॉक्यूमेंट को एक साथ सिलेक्ट करना हो तो हम कंट्रोल प्लस ए का यूज़ करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ए कुंजी के साथ किसका यूज़ हुआ है, कंट्रोल का हुआ है। तो ये कंट्रोल और जो शिफ्ट कीज़ हैं इनको मॉडिफायर या कॉम्बिनेशन कीज़ कहा जाता है, या हिंदी में बोल सकते हैं समायोजन या संयोजन कीज़ के नाम से इनको जानते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा संकेत यंत्र यानी कि पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है? तो देखिए माउस, ट्रैक बॉल और पेन इनपुट यानी कि जो लाइट पेन होता है, ये सभी पॉइंटिंग इनपुट डिवाइसेस हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे आपको पॉइंटर दिखाई दे रहा है। तो इसी प्रकार से माउस, ट्रैक बॉल और जो पेन इनपुट है ये पॉइंटिंग इनपुट डिवाइसेस हैं, लेकिन जो कीबोर्ड है वो पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस नहीं है। इनपुट डिवाइस तो है लेकिन ये पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक बहुविकल्पीय प्रश्न पत्र की चिन्हित उत्तर पुस्तिका को स्कैन करने के लिए प्रयुक्त इनपुट डिवाइस को क्या कहा जाता है? तो देखिए एग्जाम्स में हम जो ओ एम आर शीट भरते हैं उसको स्कैन करने के लिए ओ एम आर के द्वारा उनको स्कैन किया जाता है और इस ओ एम आर की फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए। तो ओ एम आर की फुल फॉर्म होती है ऑप्टिकल मार्क रीडर। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि ओ एम आर की जो फुल फॉर्म है वो क्या होती है, ऑप्टिकल मार्क रीडर। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ओ एम आर का पूरा नाम क्या है? तो अभी हमने डिस्कस किया, ओ एम आर इसकी फुल फॉर्म होती है ऑप्टिकल मार्क रीडर। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा सॉफ्टवेयर स्कैन किए गए टेक्स्ट को संपादन योग्य टेक्स्ट में अनुवादित कर सकता है? तो जैसे मान लो हमारे पास पीडीएफ फाइल या कोई जेपीजी इमेज है, तो यदि उसमें जो करेक्टर्स हैं उनको हम एडिट करने योग्य टेक्स्ट में ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम ओ सी आर का यूज करते हैं। और ओ सी आर की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है ऑप्टिकल character recognition. तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि ओ सी आर इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बैंक चेक को त्वरित प्रोसेस करने के लिए बैंकों द्वारा किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो देखिए चेक्स को रीड एम आई सी आर के द्वारा किया जाता है और एम आई सी आर इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो चेक हैं वो एम आई सी आर के द्वारा रीड किए जाते हैं और इसकी फुल फॉर्म होती है मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दुकानों में सामान्यतः निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग करके वस्तुओं को स्कैन किया जाता है ताकि वे बिल में अपने आप दर्ज हो जाएं और आप इसके मूल्य का भुगतान कर सकें? तो देखिए सभी प्रोडक्ट्स पर इस प्रकार की आपने बारकोड देखे होंगे, इनको स्कैन किया जाता है किसके द्वारा? बी सी आर, जिसकी फुल फॉर्म होती है bar code reader. Bar code reader के द्वारा स्कैन किया जाता है। उसके बाद में ऑटोमेटिक जो है वो कौन सा प्रोडक्ट है और उसका प्राइस क्या है वो अपने आप दर्ज हो जाता है। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गीगो का पूरा नाम क्या है? जी आई जी ओ। तो देखिए इसकी फुल फॉर्म होती है गार्बेज इन गार्बेज आउट। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विशेष प्रकार के प्रिंटर होते हैं जो बड़े आकार वाले इंजीनियरिंग चित्र और उसी प्रकार के बड़े ग्राफिक्स बनाने के लिए बनाए गए होते हैं। तो देखिए जो बड़े साइज़ के प्रिंट आउट लेने हो या जो इंजीनियरिंग ड्राइंग या बड़े ग्राफिक्स होते हैं वो प्लॉटर के द्वारा प्रिंट किए जाते हैं। प्लॉटर भी एक प्रकार का प्रिंटर ही होता है और हाई क्वालिटी के प्रिंट आउट इससे हम प्राप्त कर सकते हैं। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टच स्क्रीन का उपयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? तो देखिए जैसे हमारी मोबाइल स्क्रीन है तो हम उसको इनपुट के रूप में भी उसी को यूज़ करते हैं और आउटपुट भी हमें स्क्रीन के ऊपर ही दिखाई देता है। तो टच स्क्रीन का जो यूज़ है वो इनपुट और साथ ही आउटपुट डिवाइस के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, बड़ी संख्या में लोगों के सामने प्रस्तुतिकरण करने के लिए निम्नलिखित में से किस आउटपुट डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो देखिए, यदि हमें बड़ी संख्या में लोगों के सामने कोई प्रेजेंटेशन देना हो तो उसके लिए हम प्रोजेक्टर का यूज करते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर के मॉनिटर को भी कहा जाता है। तो देखिए, कंप्यूटर का जो मॉनिटर होता है उसको हम वी डी यू के नाम से भी जानते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है visual display unit, visual display unit. तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो मॉनिटर होता है उसको हम वी डी यू के नाम से भी जानते हैं और इसकी फुल फॉर्म होती है विजुअल डिस्प्ले यूनिट। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो ध्यान रखना है, हमें बताना है कि कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। तो यहाँ पर देखिए, कीबोर्ड, माउस और जॉयस्टिक, ये तो इनपुट डिवाइसेस हैं, लेकिन जो प्रिंटर है वो एक इनपुट डिवाइस नहीं है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रिंटर क्या है? प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? ये भी हमें यही बताना है कि इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। तो देखिए, magnetic ink character recognition M I C R, तो अभी हमने बताया था कि जो चेक होते हैं उनको रीड करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, तो ये एक इनपुट डिवाइस होती है। Optical mark recognition O M R, तो ऑप्टिकल मार्क रीडर भी कहते हैं या ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन भी कह सकते हैं। तो इनको ओ एम आर जो सीट होती हैं, उत्तर पुस्तिकाएं होती हैं, उनको जांचने के लिए इसका यूज़ होता है, तो ये भी एक इनपुट डिवाइस है। ऐसी जो ट्रैक बॉल है ये भी एक इनपुट डिवाइस है, लेकिन जो स्पीकर है ये इनपुट डिवाइस नहीं है, ये एक आउटपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर जॉयस्टिक है। तो देखिए, जो कंप्यूटर जॉयस्टिक है ये माउस के जैसा ही एक डिवाइस होता है जिसका यूज जो है वो कंप्यूटर गेम्स को खेलने के लिए इसका यूज किया जाता है। और ये क्या होती है? ये एक इनपुट डिवाइस होती है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से क्या डब्ल्यू I am P में सम्मिलित नहीं है? तो देखिए, डब्ल्यू I am P इसकी फुल फॉर्म होती है, डब्ल्यू से मतलब होता है विंडोज, आई से मतलब होता है आइकॉन्स, एम से मतलब होता है मेन्यूज, और जो पी है इसे मतलब होता है पॉइंटर्स। तो यहाँ पर देखिए W I M P, W से विंडोज, आई से आइकॉन्स, एम से मेन्यूज और पी से पॉइंटर्स। तो इनमें कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो जो माउस है वो सम्मिलित नहीं है। फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है? तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है। तो देखिए, प्रोजेक्टर, मॉनिटर और प्रिंटर, ये तीनों ही जो है वो आउटपुट डिवाइस हैं, लेकिन जो डिजिटल कैमरा है ये एक इनपुट डिवाइस है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा आउटपुट डिवाइस है? तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस है। तो देखिए कीबोर्ड, माउस और स्कैनर, ये जो है वो इनपुट डिवाइसेस हैं, लेकिन जो मॉनिटर है ये एक आउटपुट डिवाइस का एग्जांपल है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कुंजी पटल की मुख्यतः कौन सी कुंजी के प्रयोग से प्रोग्राम रद्द हो जाता है? तो देखिए यदि हमने कोई भी प्रोग्राम ओपन कर रखा है और हम उसको क्लोज करना चाहते हैं तो एस्केप कुंजी को प्रेस करने से जो प्रोग्राम है वो क्लोज हो जाता है। फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रिंटर का मुद्रण गुणवत्ता यानी कि जो प्रिंट क्वालिटी होती है वो किसमें दी जाती है? तो देखिए जो प्रिंट क्वालिटी है वो डीपीआई यानी कि डॉट्स पर इंच, डॉट प्रति इंच में मापी जाती है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा देखिए जो पीपीएम है ये जो प्रिंटर होता है उस प्रिंटर की स्पीड को मापने की इकाई होती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। प्रिंट की क्वालिटी ये डीपीआई में मापी जाती है और जो स्पीड होती है प्रिंटर की वो पीपीएम यानी कि पेज पर मिनट या फिर सीपीएम करेक्टर पर मिनट, तो ये दोनों ही जो हैं वो प्रिंटर की स्पीड को मापने की इकाइयाँ हैं और प्रिंट क्वालिटी जो है वो डीपीआई यानी कि डॉट्स पर इंच में मापी जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर सिस्टम में कौन सी युक्ति कीबोर्ड के विपरीत या अपोजिट कार्य करती है? तो देखिए कीबोर्ड जो है वो एक इनपुट डिवाइस है, तो यहाँ पर देखिए जॉयस्टिक, ट्रैक बॉल, माउस ये तीनों ही इनपुट डिवाइसेस हैं, लेकिन जो प्रिंटर है वो क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है, यानी कि कीबोर्ड के विपरीत कार्य कर रहा है। कीबोर्ड इनपुट डिवाइस है जबकि प्रिंटर क्या है, आउटपुट डिवाइस है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है? तो यहाँ पर देखिए प्रिंटर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है इम्पैक्ट प्रिंटर और दूसरा होता है non impact printer. Non impact printer, तो देखिए इम्पैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं, तो जिनमें जो करेक्टर है वो इम्पैक्ट से यानी कि चोट मारने से प्रिंट होता है, जैसे कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है, ड्रम प्रिंटर है, डेजी व्हील प्रिंटर है, चेन प्रिंटर है। तो ये सभी जो प्रिंटर हैं वो इम्पैक्ट प्रिंटर की कैटेगरी में आता है। इनमें जो करेक्टर होते हैं, अक्षर होते हैं, वो चोट मारने से प्रिंट होते हैं। जबकि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होते हैं, तो ये इनमें चोट मारने से अक्सर जो है वो प्रिंट नहीं होता है, जैसे कि थर्मल प्रिंटर। थर्मल प्रिंटर देखा होगा, जो एटीएम मशीन से जो प्रिंट आउट निकलता है वो थर्मल प्रिंटर के द्वारा ही निकलता है। ऐसे ही जो लेज़र प्रिंटर हैं और इंकजेट प्रिंटर हैं, ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं। तो यहाँ पर देखिए dot matrix printer, drum printer और डेजी व्हील प्रिंटर, ये तो इम्पैक्ट प्रिंटर है, लेकिन जो लेजर प्रिंटर है वो एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस है? तो देखिए कुंजी पटल यानी कि कीपैड, माउस और स्टाइलस। स्टाइलस एक पेन होता है जिसका यूज हम स्क्रीन पर लिखने के लिए इसका यूज करते हैं। तो यहाँ पर देखिए कीपैड, माउस और स्टाइलस ये जो हैं वो इनपुट डिवाइसेस हैं, लेकिन जो प्रिंटर है वो एक आउटपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक इम्पैक्ट प्रिंटर है। तो यहाँ पर देखिए अभी हमने देखा था कि नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं और इम्पैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं। तो इम्पैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं? जो चोट मारने से अक्सर प्रिंट होते हैं। तो यहाँ पर देखिए थर्मल प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर और लेजर प्रिंटर, ये तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर हैं, लेकिन जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है वो एक इम्पैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प प्रोसेस की गई सूचना को उपयोक्ता यानी कि यूजर के लिए उपयोगी स्वरूप में रूपांतरित और प्रस्तुत करता है? तो देखिए इनपुट पर प्रोसेसिंग होने के बाद में हमें जो डाटा होता है वो आउटपुट यूनिट के द्वारा प्राप्त होता है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Computer मॉनिटर के रेजुलेशन का मापन से होता है। तो देखिए Computer मॉनिटर का जो रेजुलेशन है वो पिक्सल की संख्या के आधार पर इसका मापन किया जाता है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई भी जो पिक्चर होती है उसकी क्वालिटी पिक्सल की संख्या पर ही डिपेंड करती है। जितने ज़्यादा पिक्सल होंगे पिक्चर की क्वालिटी या जो रेजुलेशन है वो उतना ही क्या होता है, अधिक होता है। दूसरा देखो आपको ये भी ध्यान में रखना है, क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जो मॉनिटर का आकार है वो किस तरह से मापा जाता है। तो मॉनिटर का जो आकार है वो डायगोनली या विकर्ण के अकॉर्डिंग जो है इसका मापन किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, एलसीडी का पूरा नाम क्या है? तो देखिए एलसीडी एक मॉनिटर होता है जिसकी फुल फॉर्म होती है liquid crystal display, liquid crystal display. तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अभी देखिए एलसीडी की तरह ही होता है एक एलईडी, तो इसकी भी फुल फॉर्म आपको ध्यान रखनी है। एलईडी इसकी फुल फॉर्म होती है लाइट एमिटिंग डायोड। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि एलईडी इसकी फुल फॉर्म होती है लाइट इमिटिंग डायोड, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और एलसीडी की फुल फॉर्म क्या होती है? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया नोटिफिकेशन हो तो उसका अपडेट आपको मिल सके। Okay, thank you.